अगर आप लोग कर रहे हैं MH SET की तैयारी, December में MH SET की तैयारी कर रहे हैं आप, तो अनअकैडमी आप लोगों के लेके आया Revisathon सीरीज। जी हाँ, ये जो Revisathon सीरीज है ये अपने आप में कंप्लीट Revision सीरीज है जो कि अनअकैडमी लेके आया है। और ये जो कंप्लीट Revision सीरीज है ये पंद्रह दिन के लिए, यानी पंद्रह दिन के अंदर आपको पूरा का पूरा MH SET का सिलेबस अनअकैडमी द्वारा कराया जाएगा। ये जो सीरीज है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है एक December से और पूरी तरह से फ्री है। जी हाँ, फ्री लाइव क्लासेस ली जा रही है अनअकैडमी की तरफ से। इन पंद्रह दिनों में आपको डेढ़ सौ घंटे से भी ऊपर का टाइम पढ़ाया जाएगा, यानी लगभग आप मान सकते हो कि एक दिन का दस घंटे से भी ऊपर का टाइम। अनअकैडमी के जो टॉप एजुकेटर्स हैं, यहाँ पे आप फोटोज देख सकते हो, ये टॉप एजुकेटर, आपके फेवरेट एजुकेटर आपको MH SET की तैयारी करवाने वाले हैं अनअकैडमी के Revisathon सीरीज के अंदर। इसके अलावा मैं आपको एक बात बता दूं कि भाई जो अनअकैडमी है उसके कुछ बैचेस शुरू हो रखे हैं। ऑलरेडी JRF 2021 का टारगेट बैच शुरू हुआ हुआ है, अनलिमिटेड कोर्स का बैच शुरू हुआ है और ये सारे जो बैचेस हैं एक December से शुरू हुए हैं। तो भाई अनअकैडमी आप लोगों को एक प्राइस अलर्ट भी दे रही है कि भाई प्राइस हाइक होने वाले हैं, तो आप लोग अगर चाहते हैं, आप सोच रहे हैं कि अनअकैडमी पे कोई सब्सक्रिप्शन लिया जाए, तो तुरंत मौका है सब्सक्रिप्शन लेने का। और अनअकैडमी में अगर आप इस कोड का यूज़ करते हो NTA NET, तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा on subscription of any available course on Unacademy. इसके अलावा मैं आपको कल का टाइम टेबल जरा बताता हूँ। कल डे सेवन है, सात December, और यहाँ पर आपको टाइम टेबल है पूरा का पूरा, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कौन सा टीचर, कौन सा सब्जेक्ट, कौन सा टॉपिक और कितने बजे, तो इसके हिसाब से आप लोग अपना कल का दिन जो है वो तय कर सकते हैं। Revisathon सीरीज के नाम इसे कर सकते हैं। I hope आप लोग समझ गए होंगे। ये पूरा का पूरा आपका शेड्यूल है सात December का। आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Link दिए हुए हैं, Link में जाके आप लोग एनरोल कर सकते हैं और उन क्लासेस को देख सकते हैं। So thank you very much. Hello दोस्तों, this is Sachin Bansal from Eduflix और आज हम लोग एक टॉपिक करने वाले हैं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक बहुत ही खास पर्सनैलिटी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये टॉपिक जो है ये Challenges of Nation Building नाम के चैप्टर से आपका जुड़ा हुआ है और ये टॉपिक दो हज़ार बीस में ही आपके सिलेबस में ऐड किया गया है। इस टॉपिक का नाम है सरदार वल्लभ भाई Patel, Patel and the national integration. जी हाँ, ये बहुत टाइम से बात कही जाती है कि सरदार वल्लभ भाई Patel को हमारी किताबों में थोड़ी कम जगह मिली है, तो इस साल जो Political Science है उसके सिलेबस में ये नया एडिशन हुआ है कि सरदार वल्लभ भाई Patel का जो रोल था उसे बच्चों को स्पेशली पढ़ाया जाए और इसके बारे में आपका तीन से पाँच नंबर का क्वेश्चन तैयार हो सकता है। इसके अलावा एक नंबर में भी आपसे कई सारे छोटे-छोटे क्वेश्चन सरदार वल्लभ भाई Patel के बारे में पूछे जा सकते हैं। तो भाई शुरू करते हैं कि क्या-क्या उन्होंने किया है, कैसी उनकी ज़िंदगी रही है। बहुत ही शॉर्ट में, बहुत ही क्रिस्प में आपको सारे पॉइंट्स में बताता हूँ।
तो भाई सरदार वल्लभ भाई Patel हमारे देश के पहले डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे। अब आप कहोगे सर इस टाइम हमारे देश का डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो मैं आपसे कहूँगा बेटा कोई नहीं। आप कहोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है? तो भाई जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट होती है वो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या वो किसी को अपना डेप्यूटी पीएम बनाना चाहता है या नहीं बनाना चाहता। उस टाइम पर जवाहरलाल नेहरू ने तय किया कि वो सरदार वल्लभ भाई Patel को डेप्यूटी पीएम बनाना चाहते हैं, तो उन्होंने उन्हें देश का पहला डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर बनाया। इसके अलावा वो हमारे देश के पहले होम मिनिस्टर भी थे। अपने आप में एक बहुत बड़े नेता, एक ऐसे नेता जिन्होंने हमारी फ्रीडम मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया और जो इनकी जो फ्रीडम मूवमेंट का जो एक मेजर लीडर बनने का जो काम था वो खेड़ा सत्याग्रह ने किया। खेड़ा सत्याग्रह आपको पता है गुजरात में हुआ था 1918 में, और इसके अलावा बारदोली सत्याग्रह 1928, इसमें सरदार वल्लभ भाई Patel का एक बहुत बड़ा रोल था और इसके बाद वो एक नेशनल लीडर बन गए। आप यहाँ पर फोटो भी देख सकते हैं सरदार वल्लभ भाई Patel की। आप वैसे तो हर हिंदुस्तान का हर जो नागरिक है वो जानता है सरदार वल्लभ भाई Patel को, फिर भी मैंने यहाँ पे फोटो लगाई है उनकी ताकि हम उन्हें एज अ विजुअल अपने दिमाग में याद रख सकें। सरदार वल्लभ भाई Patel को हमारे देश का आयरन मैन भी कहा जाता है। He is known also known as iron man of India. Sardar Vallabh Bhai Patel आज़ादी के बाद सबसे बड़ा काम देखा जाए तो सरदार वल्लभ भाई Patel को ही सौंपा गया था। और वो काम क्या था? काम ये था कि आपको देश को एक बनाना है। अब आपको कि सर क्या उस टाइम देश एक नहीं था? जी नहीं, देश उस टाइम छोटे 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 565 प्रिंसली स्टेट्स के अंदर डिवाइडेड था। प्रिंसली स्टेट मतलब 565 छोटे छोटे राजाओं का अलग अलग राज्य था हमारे देश के अंदर। तो इतने सारे जब छोटे छोटे प्रिंसली स्टेट थे, उन प्रिंसली स्टेट को एक साथ देश के अंदर ऐड करने का काम किसका था? सरदार वल्लभ भाई Patel का। तो सरदार वल्लभ भाई Patel ने अपने पॉलिटिकल एक्सपीरियंस से, अपनी डिप्लोमेटिक प्रोवेस की मदद से, अपनी फार साइटेडनेस की मदद से इन 565 में से ज़्यादातर जो स्टेट थे उन्हें आज़ादी से पहले ही देश के अंदर मर्ज उन्होंने करवा दिया, राइट। इसके अलावा सरदार वल्लभ भाई Patel जब ये इंटीग्रेशन करवा रहे थे तो सबसे बड़ा चैलेंज उनके सामने तीन स्टेट से आया। पहला था हैदराबाद, जहां पे निज़ाम थे, दूसरा था जूनागढ़ और तीसरा था कश्मीर। इन तीन जगहों को सबसे ज़्यादा चैलेंज सरदार वल्लभ भाई Patel को झेलना पड़ा। सरदार वल्लभ भाई Patel की लीडरशिप में इंडियन आर्मी जो थी उसे हैदराबाद भेजा गया, क्योंकि निज़ाम जो है वो बात नहीं सुन रहे थे। तो सरदार वल्लभ भाई Patel ने आर्मी भेजी और हैदराबाद को चारों तरफ से घेर लिया। जो वहाँ के नवाब थे वो पूरी तरह से कंपेल हो गए कि हैदराबाद जो है उसका मर्जर इंडिया के साथ हो जाएगा। और सेम ऐसी सिचुएशन रही जूनागढ़ के साथ भी।
जैसा हैदराबाद के साथ उन्होंने किया था, सरदार वल्लभ भाई Patel चाहते थे कि कश्मीर का इंटीग्रेशन भी पावर के बल पर कर लिया जाए, लेकिन भाई जो राजनीति होती है वो किसी एक नेता के लेने से तो नहीं होती, एक नेता के करने से तो नहीं होती, बहुत सारे लोगों का डिसीजन होता है। एक पॉलिटिकल डिसीजन जो है वो लिया गया कि भाई कश्मीर को इस तरह से सॉल्व नहीं किया जाएगा। तो sardar patel जो है वो कश्मीर को उस तरह से कभी भी हमारे देश में इंटीग्रेट नहीं करा पाए। और आपको पता है आज़ादी के बाद फिर कश्मीर का अपना संविधान बना, अपना झंडा बना, आर्टिकल 370 आप लोगों को पता होगा। अब फिलहाल उसे ख़त्म कर दिया गया है, मैं बात कर रहा हूँ 2020 की, तो इसे फिलहाल ख़त्म कर दिया गया है। आर्टिकल 370 एक लंबे समय तक कश्मीर में पॉलिटिकल मुद्दा बना रहा था, राइट। सरदार वल्लभ भाई Patel एक ऐसे नेताओं में से हैं, ठीक है, जिन्हें हम तीन शब्दों में पिरो सकते हैं। उन तीन शब्दों का नाम है एनसीआर। एनसीआर का मतलब है नेशनलिस्ट, एक ऐसा नेता जो देश के बारे में सोचता था, एक ऐसा नेता जो कैटलिस्ट था, यानी कहीं पर भी कोई भी कहानी अटक जाए तो उस अटकने को फास्ट प्रोसेस में ले जाने का काम सरदार वल्लभ भाई Patel करते थे, यानी कि चीज़ों को कैसे आगे ले जाना है, कैसे चीज़ें रुकनी नहीं चाहिए, सब चीज़ों को आगे फास्ट फॉरवर्ड करते रहना है, ये सरदार वल्लभ भाई Patel का काम था। और सरदार वल्लभ भाई Patel अपने आप में एक रियलिस्ट भी थे, वो जानते थे कि कहाँ पर युद्ध की ज़रूरत है और कहाँ पर शांति की ज़रूरत है। ये सब काम सरदार वल्लभ भाई Patel जानते थे, इसलिए इन्हें पॉलिटिकल हिस्ट्री में एनसीआर कहा जाता है। यहाँ पर जो फोटो मैंने लगाई हुई है सरदार वल्लभ भाई Patel की, ये सरदार वल्लभ भाई Patel का स्टैचू है, जिसे स्टैचू ऑफ यूनिटी कहा जाता है। हमारे देश का सबसे ऊंचा स्टैचू, पूरी दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू सरदार वल्लभ भाई Patel का स्टैचू ऑफ यूनिटी। ठीक है जी, तो ये आपके पूरा का पूरा सरदार वल्लभ भाई Patel के बारे में दिया हुआ था, मैंने आपको सब चीज़ें बता दी हैं। कुछ छोटे क्वेश्चन जैसे कि खेड़ा सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह, who is known as the iron man of India, who was the first deputy prime minister, who was the first home minister, ऐसे क्वेश्चन आपके सामने एक नंबर में आ सकते हैं। इसके अलावा आपके सामने तीन नंबर में क्वेश्चन आ सकता है ये सरदार वल्लभ भाई Patel को लेके, और पांच नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अभी भी अगर आप लोगों का कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं उसे पूरी तरह से सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और वीडियो पसंद आई है तो यार वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो और चैनल को कर दो subscribe. Thank you very much. This was Sachin Bansal signing off.